Hi everyone, welcome to Global Online. So आज की इस वीडियो में UGC की तरफ से जारी किए गए एक ऑफिशियल Public Notice के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, जो कि 12 नवंबर यानी कि आज सुबह ही उन्होंने जारी किया है। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं कि इस नोटिस में UGC ने सभी उम्मीदवारों को बहुत ही बड़ी खुशखबरी दी है। इसमें चाहे आप लोग PhD के उम्मीदवार हो, चाहे आप लोग UGC net exam दे रहे हो या फिर ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुके हो, आप सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। तो ज़रूर इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। यहाँ पे हर एक चीज़ को मैं डिटेल में आपको बताने वाली हूँ। ऑफिशियल वेबसाइट पर जा करके ही हम लोग यहाँ पे नोटिस देखने वाले हैं। तो नोटिस पर जाने से पहले आप सभी स्टूडेंट्स को ये भी पता होना चाहिए कि UGC net exam में हमारे पेपर पैटर्न को दो सेक्शंस में डिवाइड किया जाता है, पेपर वन एंड पेपर टू। तो इसमें जो पेपर वन होता है ये हमारा कॉमन पेपर होता है, जिसमें कि टोटल 50 एमसीक्यूज पूछे जाते हैं एंड ये वही पेपर है जो कि जेआरएफ लेने में हम लोगों को मदद करता है। सो पेपर वन की आपकी अच्छे से तैयारी होना जरूरी है एंड इसके लिए Global Online की टीम ने बिल्कुल new and fresh batch launch किया है। तो इस न्यू बैच में हम आपके पेपर वन का complete course आपको प्रोवाइड कराते हैं। इसमें हम आपको देंगे फुल सिलेबस नोट्स। तो स्टूडेंट्स पेपर वन में टोटल टेन यूनिट्स होती हैं। फुल सिलेबस नोट्स यहाँ पे हम आपको देंगे, फुल सिलेबस वीडियो लेक्चर्स यहाँ पे मिलेंगे। सो डेली लाइव लेक्चर्स आपको प्रोवाइड कराते हैं हम एंड रिकॉर्डेड सेशंस भी आपको मिलेंगे इन केस आप लाइव लेक्चर्स मिस कर दो। सो 60 प्लस मॉक टेस्ट हम आपको यहाँ पे देते हैं, जिसकी मदद से आपके बहुत अच्छा स्कोर आ सकता है, आपकी बहुत अच्छे से तैयारी हो सकती है। साथ ही last ten year question paper हम आपको देते हैं with solution and two thousand plus MCQ PDF हम आपको देते हैं, जिसमें सॉल्यूशन के साथ साथ डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी है। एंड ये कंप्लीट पेपर वन का कोर्स जो है आपको हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में मिल जाएगा। सो, इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर ये जो दो नंबर्स आपको नजर आ रहे हैं, किसी भी एक नंबर पर व्हाट्सएप की मदद से आप कांटेक्ट कर सकते हो एंड इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ फोर थाउजेंड रुपीज एंड जिसको कि आप लगातार दो साल तक के लिए यूज कर सकते हो। तो जरूर आप इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए, आपका ड्रीम आप इसकी मदद से पूरा कर सकते हो। इसके साथ ही स्टूडेंट्स यहाँ पे अब देखते हैं कि डेमो क्लासेस आपने अगर देखनी है तो कैसे देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे ऐप का लिंक है, इस ऐप को बिल्कुल फ्री में आप प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड भी कर सकते हो। ऐप डाउनलोड करने के बाद मोबाइल नंबर से लॉगिन कीजिए, देन एक इस तरह की स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। यहाँ पे आपको store section पे जाना है और सर्च बार में जाकर के पेपर वन पेपर टू जो भी कोर्स आप देखना चाहते हो उसको यहाँ पे आपने टाइप करना है। देन आपके सामने वो कोर्स आ जाएगा, उसका ओवरव्यू आप देख सकते हो जो कि ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ। देन आपको जाना है कंटेंट सेक्शन पे, जहां पे यूनिट वाइज सेपरेट फोल्डर्स आपके सामने होंगे।
इन फोल्डर्स में आप देख सकते हो कि पेपर वन के हमने नोट्स, पीडीएफ्स, हर एक चीज़ अवेलेबल आपको करवाई है, जिसमें कि कुछ फ्री कंटेंट भी अवेलेबल है, जिसको कि आप डेमो के रूप में देख करके इस कोर्स को फिर ज्वाइन कर सकते हो। तो ज़रूर इसको ज्वाइन कीजिए, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन की हम आपको guarantee देते हैं। तो बढ़ते हैं अब अपने नोटिस की ओर, जिसमें कि एक बहुत ही अच्छी खबर आप सभी के लिए है। खास करके अगर आप लोग महिलाएं हैं तो आप लोगों के लिए UGC ने देखो एक बहुत अच्छा नियम अब बनाया है। तो इसमें उन्होंने लिखा है, PhD UGC के नए नियमों से महिलाओं के बीच खुशी की लहर, PhD में मिल रही ये छूट। तो UGC PhD रूल्स में ये लिखा गया है, PhD करने वाली लड़कियों या फिर महिलाओं को अब दूसरी जगह जाकर PhD पूरी करने की छूट मिलेगी। उन्हें बार-बार भागकर अपने शहर में PhD पूरी करने के लिए नहीं आना पड़ेगा। तो देखो स्टूडेंट्स, अब यहाँ पे इसका क्या मतलब है। ये इसलिए नोटिस जारी किया गया है क्योंकि होता क्या है, कई बार किसी मान लीजिए महिला की शादी हो रही है, किसी लड़की की शादी एक सिटी से दूसरी सिटी में हो जाती है, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में हो जाती है, तो उनको अपने PhD के लिए, अपने एग्जाम्स देने के लिए, अपनी थीसिस रीचेक करने के लिए बार-बार अपनी सिटी में जाना पड़ता है जहां पे वो अपनी शादी से पहले PhD कर रही थी। लेकिन इस दिक्कत को ध्यान में रखते हुए UGC ने ये नियम बनाया है कि अब फीमेल कैंडिडेट्स चाहें तो वो अपने आप को अपने ही स्टेट में, अपनी ही दूसरी दूसरी सिटी के अगर किसी कॉलेज में शिफ्ट करवाना चाहती हैं, वहां से PhD अपनी कंप्लीट करना चाहती हैं, तो वो उनको पूरा पूरा अधिकार UGC ने अब दे दिया है। तो ये वीडियो सभी के लिए इम्पॉर्टेंट है। बहुत सी स्टूडेंट्स, फीमेल स्टूडेंट्स ऐसी होंगी जिन्होंने शायद इसी रीजन की वजह से PhD में एडमिशन नहीं ली है, तो आप लोगों की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम UGC ने सॉल्व कर दी है। एंड अगर कोई मेल स्टूडेंट ये वीडियो देख रहे हैं तो आपकी कोई मे बी रिलेटिव हो सकती है, आपकी बहन हो सकती है, आपकी कज़न हो सकती है, कोई भी हो सकता है, उन तक ये न्यूज़ आपको ज़रूर देनी चाहिए क्योंकि ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत एक अच्छी गुड न्यूज़ है सभी फीमेल कैंडिडेट्स के लिए। साथ ही इसमें देखते हैं पूरी जानकारी क्या उन्होंने दी है। इसमें लिखा है PhD करने वाली लड़कियों महिलाओं को अब दूसरी जगह नहीं जाना पड़ेगा, उनका पूरा का पूरा काम दूसरी जगह ट्रांसफर हो सकेगा। एंड विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन UGC ने PhD के नए नियमों में इसे शामिल किया है। इससे पहले 2016 में PhD करने के लिए नए नियम व संशोधन जारी किए गए थे, लेकिन अब नई शिक्षा नीति यानी कि new education policy, national education policy के मुताबिक संशोधन करते हुए UGC ने अनुसूचना ये जारी कर दी है। तो ये आपकी यूनिवर्सिटी में कब से एप्लीकेबल होगा ये आपको वहां पर जाकर ही पता चलेगा। तो इस वीडियो को भी आप लोग संभाल के रख लीजिएगा। कई बार होता है कि कॉलेज में भी शायद ये इन्फॉर्मेशन स्टाफ को नहीं पता हो, तो आप उनको ये दिखा सकते हो कि देखो ये रूल अब बन चुका है तो हमें ट्रांसफर होना है। UGC के नए नियमों के मुताबिक शादी के चलते या अन्य कारणों से महिलाएं शोधार्थी दूसरी जगह जाती है और वहां के किसी संस्थान में PhD जारी रखना चाहती हैं तो उन्हें अनुमति दी जाएगी। एंड शोध की दूसरी जगह से करने के लिए सभी नियम व शर्तों का ध्यान रखा जाएगा। ये भी ध्यान रखा जाएगा कि शोध शोध मूल संस्थान या पर्यवेक्षक द्वारा किसी वित्त पोषण एजेंसी से प्राप्त ना किया गया हो। ये नियम के तहत जो भी रिसर्चर्स हैं उनका अब तक का पूरा अब तक का किया गया पूरा काम ट्रांसफर हो जाएगा। तो अगर आप लोगों का PhD का फर्स्ट ईयर है, सेकंड ईयर है, थर्ड है, फोर्थ है, जो भी ईयर आपका अभी तक चल रहा है, जो भी स्टेज पे आप लोग अभी तक पहुंचे हो, ऐसा नहीं है कि दूसरी जगह ट्रांसफर होके आपको शुरू से काम करना है। आपका ये सारी की सारी चीजें एज it is transfer वहां पे हो सकती हैं। एंड इस नियम के अंदर ये जो है चीजें सारी ट्रांसफर हो जाएंगी। लास्ट यहाँ पे क्या लिखा है, हालांकि जो रिसर्चर्स हैं उन आ, उसके हिस्से का क्रेडिट अपने मूल संस्थान या सुपरवाइजर को देना पड़ेगा। तभी तक अभी तक महिलाएं रिसर्चर्स जो हैं उनको दो वर्ष का अतिरिक्त समय दिया जाता था। वहीं इस दौरान मातृत्व अवकाश के बाल्य देखभाल अवकाश के रूप में अधिकतम 240 दिनों की छुट्टी की सुविधा भी थी। तो देखो ये सारी चीजें भी यहाँ पे थी कि महिलाएं जो हैं उनको PhD करने के लिए दो साल ज्यादा दिए जाते थे। ठीक है, जहां पे अगर पांच साल में कंपलसरी है तो महिलाओं को दो साल एक्स्ट्रा दिए जाते थे। साथ ही अगर उन लोगों की आ, महिलाओं की शादी है, शादी नहीं सॉरी, अगर वो प्रेगनेंसी में है अभी या फिर उनका कोई बच्चा हो चुका है तो उस दौरान इन दोनों चीज़ों के दौरान उनको 240 दिनों की छुट्टी इसके अलावा दी जाती थी। ये दो साल के अलावा 240 दिनों की छुट्टी की फैसिलिटी भी उनको सरकार देती थी। तो अगर महिलाएं आगे बढ़े ये चाहते हैं आप तो इस video को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट video है। अब देखो स्टूडेंट्स, बहुत सी जगह पे PhD के जो है अभी एंट्रेंस एग्जामिनेशंस चल रहे हैं। रिसेंटली UGC NET exam का भी रिजल्ट आया है, तो आप लोगों को PhD में एडमिशन लेनी है। पूरी इन्फॉर्मेशन आप चाहते हो तो हमारा एक चैनल है जिसका नाम है PhD jobs and admissions. तो इस चैनल को आप लोग फॉलो करते रहिए, यूट्यूब पर ही आपको ये चैनल मिल जाएगा। इसका लोगो इस तरह से देख सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो जिस भी यूनिवर्सिटी का PhD का एंट्रेंस exam होता है या फिर कोई नोटिफिकेशन निकलती है, चाहे वो UGC NET के हिसाब से नोटिफिकेशन निकली हो या फिर एंट्रेंस exam के अकॉर्डिंग हो, सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलेगी। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो यूनिवर्सिटी वाइज आपको सेपरेट फोल्डर्स मिल जाएंगे जिसमें कि हम हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन की आपको guarantee देते हैं। हमारे इसी कंटेंट में से बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने अपने PhD entrance exam में रैंक वन भी हासिल करके अपना ये ड्रीम हमारी मदद से पूरा किया है। तो ज़रूर आप भी अगर आप अपना ये ड्रीम पूरा करना चाहते हो, जिसको कि ऑलरेडी UGC ने भी अब परमिशन दे दी है, तो आप स्क्रीन पर दिए गए किसी भी एक नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो व्हाट्सएप की मदद से। वहां पे आपको PhD से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन हम दे देंगे। सो, ज़रूर इसको ज्वाइन कीजिएगा। एंड आई होप स्टूडेंट्स आज की ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई है। जो भी इंफॉर्मेशन है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आपके कजन्स हैं, आपकी कोई फ्रेंड है जो PhD करना चाहती थी लेकिन कुछ कारणों की वजह से नहीं कर पा रही थी, उन सभी के साथ ये वीडियो आप लोगों को ज़रूर शेयर कर देनी चाहिए। फिर भी अगर कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, अब बहुत से मेल स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो बोलेंगे महिलाओं के लिए इतनी फैसिलिटीज़ हैं, हम भी तो ट्रांसफ़र हो सकते हैं। तो आपके माइंड में भी कोई डाउट है, कोई क्वेरीज हैं, तो आप हमें ज़रूर कमेंट करके बता दीजिएगा। सो आई होप आप लोग जो भी मैंने कॉन्टैक्ट डिटेल्स बताई हैं उनको आप लोग ज़रूर उन पे कॉन्टैक्ट करके अपने कोर्सेज को ज्वाइन करोगे। डेमो लेक्चर्स देखना चाहते हो, डेमो नोट्स देखना चाहते हो तो भी इन नंबर्स पर ही आपको कॉन्टैक्ट करना होगा या फिर कमेंट करना होगा। So thank you so much for watching this video and I wish you.